आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
उत्तराखंड में तेज हिमपात, कई इलाकों में आएगा फिर सर्दी का दौर। लोकसभा चुनाव के लिए राहुल का दौरा, उत्साह में आए कांग्रेस नेता। प्रधानमंत्री आवास योजना में गड़बड़ी, मंत्री जयवर्धन ने दिए जाँच के आदेश। भोपाल में सरेआम हत्या, थम नहीं रहा अपराधों का सिलसिला। और छत्तीसगढ़ में पत्रकारों पर नेताओं का खौफ, हेलमेट लगाकर कर रहे कवरेज। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल न्यूज। अब खबरें विस्तार से। उत्तराखंड में मौसम का मिजाज बदल गया है। चारधाम सहित हिमालय की ऊँची चोटियों पर तेज हिमपात हुआ। बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री के अलावा हेमकुंड साहिब, औली, गोरसों में बर्फबारी शुरू हो गई। मौसम विभाग ने भी रेड अलर्ट जारी किया है। इससे देश के कई हिस्सों में तापमान में गिरावट आई है। पहाड़ों में बर्फबारी का असर सारे देश में देखने को मिल रहा है। टिहरी, उत्तरकाशी, चमोली, पौड़ी व रुद्रप्रयाग में स्कूलों की छुट्टी कर दी गई है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार गुरुवार को मैदानी इलाकों में एक दो दौर और तेज बारिश हो सकती है। कुछ स्थानों पर ओले भी गिर सकते हैं, जबकि पर्वतीय इलाकों में भारी बारिश के साथ बर्फबारी होने का अनुमान है। राज्य मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह ने बताया कि गुरुवार को पहाड़ी इलाकों का मौसम संवेदनशील रहेगा। इसके लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। शासन ने पहाड़ी क्षेत्रों के जिलाधिकारियों को सतर्क रहने के लिए निर्देश दिए हैं। उधर बुधवार देर शाम से बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री के अलावा हेमकुंड साहिब, औली, गोरसो में बर्फबारी जारी है। पिथौरागढ़ व बागेश्वर जिले के उच्च हिमालय क्षेत्र में भारी हिमपात हो रहा है। पंचाचूली, हंसालिंग, राज रंभा, नंदा देवी, नंदाकोट सहित दारमा और व्यास की चोटियों पर हिमपात हुआ है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी भोपाल में आयोजित सभा के लिए कांग्रेस नेताओं ने होर्डिंग वार छेड़ दिया है। ये अलग बात है कि राहुल गांधी विमानतल से हेलीकॉप्टर में सवार होकर सीधे जम्बूरी मैदान पहुंचेंगे। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की सभा को लेकर कांग्रेस उत्साहित हैं। एक नेता ने तो सुर्खियाँ बटोरने के लिए राहुल गांधी को भावी प्रधानमंत्री प्रोजेक्ट कर दिया है।
आने वाली लोकसभा भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है।
उनतीस सीट टोटल है लोकसभा की, जिसमें से फिलहाल हमारे पास केवल तीन सीट है, छब्बीस सीट बीजेपी की है। और हम सब चाहते हैं कि इस बार 2019 में लोकसभा में कांग्रेस जीत के आए, आदरणीय राहुल गांधी जी के हाथ में देश की बागडोर रहे और इसके लिए सभी कार्यकर्ता एकजुट होके, नेता एकजुट होके पूरी ताकत लगाएँगे, जिससे कि हम मध्य प्रदेश से 20 प्लस सीट्स राहुल जी को दे सकें। जो होर्डिंग्स बहुत ज़्यादा नहीं लगे हैं और होर्डिंग्स भी हमारे कार्यकर्ता ज़्यादा लगा रहे हैं, सरकारी इस तरह से ज़्यादा कोई होर्डिंग नज़र नहीं आ रहे हैं। सरकारी कोई भी खर्चा हम आ, अपनी पार्टी के कार्यक्रम के लिए नहीं कर रहे हैं। जो भी होर्डिंग्स लगे वो हमारे कार्यकर्ताओं के लगाए हैं।
ये वही नेताजी हैं जिन्होंने विधानसभा चुनाव में मतदान के बाद और मतगणना से पहले होर्डिंग में ऐलान कर दिया था कि मध्य प्रदेश में कमलनाथ के नेतृत्व में सरकार बनने जा रही है। राजनीति की बदलती रंगत के बीच अब अपने नेताओं की नजर में आने के लिए नए नए तरीके अपनाए जाने लगे हैं। विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के प्रदेश दौरे में नेताओं ने उन्हें शिव भक्त और राम भक्त बताया था। राहुल गांधी के कार्यक्रम में अभी तक किसी भी सड़क मार्ग में जाने का उल्लेख नहीं है। ऐसे में प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के सामने उनके स्वागत में पोस्टर लगाने का औचित्य समझ से परे है। छतरपुर में प्रधानमंत्री आवास योजना में हुई गड़बड़ियों की जाँच नगरीय प्रशासन एवं आवास मंत्री जयवर्धन सिंह करवाएँगे। समीक्षा बैठक के दौरान ये मामला जयवर्धन सिंह के संज्ञान में आया तो उन्होंने इस मामले की फ़ाइल तलब कर ली। नगरीय प्रशासन मंत्री जयवर्धन सिंह ने अधिकारियों के साथ छतरपुर में समीक्षा बैठक की। समीक्षा बैठक में उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए कि वे स्थानीय विधायकों को सहमति लेकर विकास कार्य करें। बैठक में लोगों ने उनसे शिकायत की कि प्रधानमंत्री आवास योजना में गड़बड़ की जा रही है। इसके बाद आवास मंत्री ने इस मामले की जाँच की बात कही।
आवास योजना में छतरपुर में ये शिकायत आई है कि जो सूची थी उसके आधार पर आवास नहीं दिए गए हैं, उसमें सही प्रकार से आवंटन नहीं हुआ है। इस पर हमने सख्त निर्देश दिए हैं सीएमओ को भी और जीडी को भी और कलेक्टर साहब को।
आवास मंत्री को बताया गया कि नगर पालिका आपात हितग्राही लोगों को पीएम आवास का लाभ दिला रही है। इतना ही नहीं, बल्कि उनसे बीस बीस हजार रुपए लेकर आवास का लाभ दिया जा रहा है। इसके बाद उन्होंने कलेक्टर को इस मामले की जाँच करने को कहा। उन्होंने अधिकारियों से कहा कि जल्द ही बेरोजगारों को भत्ता दिया जाने का काम भी शुरू कर दिया जाएगा। भोपाल में स्वच्छता सर्वेक्षण की टीम शहर में सफ़ाई का जायजा लेकर क्या गई। शहर में अवैध होर्डिंग पोस्टर की बाढ़ आ गई। कांग्रेस की सरकार बनने के बाद से अवैध होर्डिंग बैनर पोस्टर का चलन फिर बढ़ गया है, जिससे शहर की खूबसूरती पर दाग सा लगा है। स्वच्छ सर्वेक्षण की टीम के आते ही नगर निगम ने शहर में स्वच्छता को लेकर अवैध होर्डिंग्स को भी हटा दिया था, लेकिन सर्वे पूरा होते ही शहर में नेताओं के अवैध होर्डिंग बैनर पोस्टर फिर से लग गए हैं।
आठ फरवरी को कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी राजधानी आ रहे हैं। उनके स्वागत में समर्थकों ने नगर निगम से बगैर परमिशन शहर के बिजली के खंभों से लेकर चौराहे पर विज्ञापन लगा दिए हैं, जो सीधे तौर पर मध्य प्रदेश आउटडोर विज्ञापन मीडिया नियम 2017 का उल्लंघन है। आम लोग भी इन होर्डिंग पोस्टर्स को भोपाल की खूबसूरती पर बदनुमा दाग मान रहे हैं।
ये होर्डिंग जो लगते हैं, ये हरा भरा भोपाल है और बीच में लग जाते हैं, यहाँ चौराहे हैं तो बहुत ट्रैफिक जाम होता है तो लाइटिंग भी सही से नहीं रहती है तो एक्सीडेंट का बहुत डर लगता है। तो कम से कम इसको ध्यान रख के फिर एक तरफ लगाना चाहिए।
नगर निगम सूत्रों के अनुसार राजनीतिक विज्ञापनों के संबंध में निगम के होर्डिंग शाखा से अब तक किसी ने भी परमिशन नहीं ली है। वर्तमान में link road, new market, Kamla park, VIP road आदि स्थानों को बैनर पोस्टर से पोत दिया गया है, लेकिन निगम राजनीतिक दबाव से कार्रवाई नहीं कर रहा है। पिछली नगर निगम परिषद की बैठक में भाजपा पार्षदों ने शहर में लगे अवैध होर्डिंग्स को भी लेकर हंगामा किया था। इस पर कांग्रेसियों का कहना था कि जब भाजपा सरकार थी तो उनको ये विज्ञापन वैध लगते थे। नगर निगम अधिकारी अवैध होर्डिंग को हटाने के मामले में कार्रवाई करने की बात कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ में पत्रकारों को अब राजनीतिक दलों से खौफ सताने लगा है। मीडिया के साथ विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत के असंयत व्यवहार और बीजेपी दफ्तर में पत्रकारों के साथ मारपीट की घटना के बाद पत्रकार बीजेपी के आयोजन में हेलमेट लगाकर पहुँच रहे हैं। ऐसा लग रहा है मीडिया का सच कहना और बोलना छत्तीसगढ़ में बीजेपी और कांग्रेस नेताओं को रास नहीं आ रहा है। बीजेपी दफ्तर में बीजेपी नेताओं द्वारा पत्रकार के साथ मारपीट का मामला ठंडा भी नहीं हुआ था कि विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत ने भी मीडिया के साथ असंयत व्यवहार का मामला सामने आ गया। इन घटनाओं के बाद से पत्रकार परेशान हैं। हालत यह है कि बीजेपी के एक आयोजन में तो मीडिया के लोग हेलमेट लगाकर पहुँचे और अपना विरोध जाहिर किया। वैसे तो छत्तीसगढ़ में पत्रकारों के साथ मारपीट और धमकी जैसी घटनाएँ आम हो चुकी हैं। कालांतर में पत्रकारों की हत्याओं ने भी इस वर्ग को बेचैन किया हुआ था, लेकिन जब सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेता भी पत्रकारों के साथ अपराधियों की तरह व्यवहार पर उतारू हो गए, तब पत्रकारों को अपने जान माल की सुरक्षा की चिंता होना स्वाभाविक है। वक्त ब्रेक का है, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहिए दखल न्यूज।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। भोपाल के कोलार में आपस में रेस लगा रही तेज रफ्तार लो फ्लोर बस ने सड़क किनारे चल रहे राहगीर को रौंद दिया।
गनीमत रही कि उसकी जान बच गई। एंबुलेंस की मदद से उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सोशल मीडिया पर घटना की वीडियो वायरल होने के बाद बस को जब्त कर लिया गया। भोपाल में ऐसा लगता है कि भोपाल ट्रैफिक पुलिस सो रही है। ट्रैफिक पुलिस ने शहर की यातायात व्यवस्था को राम भरोसे छोड़ दिया है। बस ड्राइवरों के रवैये को देखकर तो ऐसा ही लगता है। राजहर्ष कॉलोनी के पास में मेन रोड पर दो राहगीर आगे पीछे सड़क किनारे चल रहे थे। तभी दो लो फ्लोर बस राजहर्ष की तरफ रेस लगाती हुई आ रही थी। दोनों बस अगल बगल रेस लगाते निकली तो सड़क किनारे चलने वाली बस एक राहगीर को रौंदते हुए निकल गई। हादसे में एक युवक गंभीर रूप से जख्मी हो गया, दूसरे ने जैसे तैसे अपने आप को बस की चपेट से आने से बचाया। पुलिस ने 108 एंबुलेंस की मदद से घायल को अस्पताल पहुंचाया। पुलिस का कहना है कि घायल की पहचान दयाल सिंह केवट निवासी कस्टम कॉलोनी गेहूं खेड़ा के रूप में हुई है। उसे 108 एंबुलेंस की मदद से उपचार के लिए सामुदायिक अस्पताल भेजा गया। बस को जब्त कर लिया गया है। मुंगावली जनपद में आपकी सरकार आपके द्वार जन समस्या निवारण कैंप का आयोजन हुआ, जिसमें लोगों की समस्याओं का तत्काल निराकरण किया गया। जनपद पंचायत मुंगावली में आपकी सरकार आपके द्वारा जन समस्या निवारण कैंप लगा, जिसमें जनपद पंचायत क्षेत्र के सभी आला अधिकारी उपस्थित रहे, जिसमें जन समस्याओं का तुरंत मौके पर ही निराकरण किया गया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से क्षेत्रीय विधायक ब्रजेंद्र सिंह यादव, जनपद पंचायत उपाध्यक्ष धनपाल सिंह विशेष रूप से मौजूद थे। संत हिरदाराम नगर में सिंधु नवजागरण समिति ने जरूरतमंदों को कंबल वितरण का कार्य किया। यह आयोजन स्वामी देव प्रकाश के जन्मदिन के अवसर पर किया गया। संत हिरदाराम नगर में सामाजिक संस्था सिंधु नवजागरण समिति ने स्वामी देव प्रकाश जी के जन्मदिन के अवसर पर 250 गरीब महिलाओं को कंबल वितरित किए हैं। इसके साथ साथ सिंधी पंचायत ने नवयुक्त पदाधिकारियों का शॉल और श्रीफल से सम्मान किया गया। कार्यक्रम में अतिथि के रूप में प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कोषाध्यक्ष गोविंद गोयल के साथ नरेश ज्ञानचंदानी शामिल हुए। कार्यक्रम में गोविंद गोयल ने कहा कि संस्था द्वारा यह पुनीत कार्य किया जा रहा है, चाहे गरीब महिलाओं को कंबल वितरण हो या स्कूली बच्चों को शिक्षण सामग्री देना, यह सब सेवा का ही कार्य है।
सिंधु नवजागरण समिति की ओर से प्रतिवर्ष हम अपने मार्गदर्शक सतगुरु स्वामी देव प्रकाश महाराज जी का जन्मदिन मनाते हैं। इस अवसर पर हमने करीब असहाय महिलाओं को कंबल वितरित करते हैं। साथ ही जो पंचायत के नवनियुक्त पदाधिकारी उनका सम्मान भी किया। हमारे मुख्य मेहमान कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गोविंद गोयल जी थे, अध्यक्ष नरेश ज्ञानचंदानी, विशेष अतिथि के रूप में हमारे साहू जवानी सुरेश चोटरानी और शहर के गणमान्य उपस्थित थे। जैसा कि हम प्रतिवर्ष साईं जी की कृपा से ही सब काम करते हैं, उनके आशीर्वाद से सब काम होता है और शहर का सहयोग मिलता है।
खरगोन के बरसलाय गाँव में शॉर्ट सर्किट से एक मकान में आग लग गई, जिससे दो मवेशियों की मौत हो गई। बड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका।
बीती रात मेनगांव थाना क्षेत्र के वरसलाए गाँव के एक मकान में अचानक आग लग गई। जले हुए मकान के मालिक का नाम रामलाल सेन बताया जा रहा है। इस भीषण आग में घरेलू सामान जलने के साथ साथ हजारों रुपए के नुकसान की आशंका जताई जा रही है। इस घटना में कोई व्यक्ति हताहत नहीं हुआ, लेकिन आग की चपेट में आने से दो मवेशियों की मौत हो गई है। बड़ी मुश्किल से इस आग पर काबू पाया जा सका है। ऐशबाग इलाके में बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने वाले एक युवक की बाइक सवार बदमाशों ने सरेराह हत्या कर दी। जान बचाने के लिए ट्यूशन टीचर 50 मीटर तक भागा भी, लेकिन बदमाशों ने उसे घेर लिया और गले पर धारदार हथियार से हमला कर फरार हो गए। ट्यूटर का कसूर सिर्फ इतना था कि उसने बदमाशों को गाली बकने से मना किया था। बदमाश ट्यूटर उनेस खान से गाली गलौज कर रास्ते से हटने को कह रहे थे। उनेस खान ने जब गाली बकने से मना कर दिया तो बदमाशों ने उसकी हत्या कर दी। ऐशबाग टीआई अजय नायर ने बताया, पुलबोगदा निवासी उनेस खान बच्चों को ट्यूशन पढ़ाया करता था। वह अपने चाचा अब्दुल तहजीब के घर किसी काम से गया हुआ था। तभी दो बाइक पर सवार चार लोगों ने उन्हें गाली देकर रास्ते से हटने को कहा। तहजीब ने विरोध कर कहा कि गाली मत दो। गुस्से में आए बदमाशों ने चाचा भतीजे पर चाकू से हमला कर दिया। चाचा ने हाथ से चाकू पकड़ लिया। एक बदमाश ने उनसे चाकू छुड़ाया और उनेस के पीछे भागा। उनेस जब अपने घर के दहलीज पर पहुँचा तभी बदमाशों ने उसके गले पर वार कर दिया। परिजन उसे लेकर अस्पताल पहुँचे। इस दौरान उसकी मौत हो गई। हत्या करने वालों की संख्या पुलिस चार बता रही है। बदमाश दो बाइक पर सवार थे। ये हत्यारे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गए हैं। पुलिस इन अपराधियों की तलाश कर रही है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में। जाते जाते जर्जर भोपाली सुनाएँगे आपको भैरन समाचार।
नमस्कार, भेरण समाचार में आपका स्वागत है। Welcome कर रहा हूँ जर्जर भोपाली मेरा नाम है। पहले एक शेर सुनाऊँगा कि रजाई इश्क में हम बर्बाद हो गए और उठना तो साढ़े छः पे, साढ़े आठ हो गए। अरे कल्याण मियाँ जरा चाय लाओ यार, समाचार वगैरह शुरू करने, कैमरा ऑन कर लो। हाँ वो तो वही कल यार विराट कोहली का फ़ोन आया था मेरे पास, बहुत परेशान थे। जब भी है ना वो परेशानी में होते हैं मेरे को फ़ोन करती हैं, मेरे से सलाह लेती हैं। कह रहे थे वो एक अनुष्का शर्मा दूसरी आ गई है, वो अमेरिका की है ना कोई सिंगर जूलिया, उनका है ना फेस है ना बिल्कुल अनुष्का शर्मा से मिल लिया है और टेंशन हो गई। और कह रहे थे भैया कि महँगाई के ज़माने में एक अफोर्ड करना बड़ा मुश्किल हो रही है, अब दो दो हो गई, अब क्या करें। मैंने कहा हाँ ये तो सही बात कह रहे हो तुम। और इसी चक्कर में ना पूरी टीम है ना हार गई न्यूजीलैंड से। मैंने पूछा क्या हुआ ये बता तो दो। अरे भैया बोले विराट भैया परेशान है, हम भी परेशान है, पूरी फैमिली में कोई मेंबर परेशान हो जाता तो दिक्कत हो जाती ना, कोई दिक्कत हो गई इसलिए हार गए हम सब लोग टेंशन में थे। बताओ ये ऐसा हो रहे हैं। और ये खबर देख लो, ये प्रियंका गांधी ने महासचिव पद ज्वाइन कर लिया है।
और भैया खुशियाँ है ना, ज़्यादा देर मनाने देते लोग। वो वाड्रा भैया को बुला लिया ईडी वालों ने। वो मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल लिया है ना। हाँ ये कीचड़ की होली शुरू कर दी मैं बता रहा हूँ। चुनाव जैसे ही आता है, कीचड़ की होली शुरू हो जाती है। हाँ ये बहुत अच्छा है अपने देश में। और ये बात और बता रही हूँ, ये समाचार इधर पे है। ये ट्रंप और किम जोंग है ना, फिर से मिल रहे हैं। और मैं, मेरा कहना ये है कि बार बार मिल क्यों रहे हो यार? जितनी भी बम वगैरह बनाए हैं, पुराने भोपाल में ले आओ, बड़े तालाब में डाल देंगे, सब डिफ्यूज हो जाएँगे, रट्टा खत्म हो जाएगा ना, बार बार का मिलने की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ? और एक समाचार इधर पे है भैया, बच्चे हैं ना, ये एग्ज़ाम के प्रेशर में बहुत घूम रहे हैं। और मैं बता रहा हूँ, ये इनके माँ बाप है ना, प्रेशर कुकर भरना है फट फट बैठ रहे हैं बच्चों के ऊपर। अरे मैं कह रहा हूँ, प्रेशर है ना, उतनी ही करो, दाल गल जाएगी, और ज़्यादा प्रेशर बनाओगे तो दाल है ना, कुकर के बाहर आ जाएगी मतलब क्या निकलेगा, है? और बच्चे बेचारे, एक तो माँ बाप प्रेशर डाल रहे हैं, उधर है ना कोचिंग वाले, ये चार चार इंजेक्शन लगा के खून पी रहे हैं बच्चों का, बता रहा हूँ, है? सांस नहीं ले पा रहे बच्चे, ये बच्चों को क्या की ये टॉर्चर कर रहे हैं भैया, मैं बता रही हूँ, ये ऐसा ऐसा तो चल रहा है देश में। अरे भैया चुनाव में अब नए नए लोग आ रहे हैं मैदान में, बता रही हूँ। और भाभी जी पहले घर पे थी, अब है ना राजनीतिक पार्टी ज्वाइन कर रही है। अरे शिल्पा शिंदे की बात कर रही हूँ। और ये मैं बता रही हूँ, ये एक्टरों को लाने की ज़रूरत क्या है? नेता लोग इतनी बेहतरीन एक्टिंग करते हैं, एक्टरों को मात कर देते हैं, बता रही हूँ। हैं? जनता को तभी तो पाँच साल तक मूर्ख बनाती हैं। हैं? इन अभी एक्टरों को लाने की क्या ज़रूरत है? जब इतने बड़े एक्टर खुद ही काम कर रहे हैं तो फिर ज़रूरत क्या है, बता रहे हूँ। अरे तो भैया मैं भी जा रहा हूँ अब एक्टिंग सीखने, बता रही हूँ, एक्टिंग का कोर्स करूँगा, जिसमें ऐसे बोलने में बहुत मुँह टेढ़ा हो जाता है, दुखने लगा है, अब मैं इतनी देर नहीं बैठ पाऊँगा। नमस्कार।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज़।